तो ये है एक Floating World. तो गाइस आज मैं ट्राई करने वाला हूँ 100 डेज सर्वाइव करने की इसी Floating World में, जो कि है एक तैरता हुआ वर्ल्ड, यानी कि ये हवा में तैरता हुआ वर्ल्ड है। और इस वर्ल्ड की खास बात ये है कि तुम भागते भागते सीधे वर्ल्ड में गिर के मर भी सकते हो। बस यही काम नहीं करना है हमें अगले 100 दिन तक। और इस वर्ल्ड में 100 डेज सर्वाइव करना सही में काफी ज्यादा मुश्किल होने वाला है, क्योंकि इस वर्ल्ड में केव के नाम पर सिर्फ ये छोटी मोटी केव है जो कि शुरू होते ही खत्म हो जाती है, यानी कि इस वर्ल्ड में हमारे पास रिसोर्सेज की बहुत ही ज्यादा कमी होने वाली है। तो देखते हैं क्या होता है आगे। तो क्या आज मैं इस Floating World में 100 डेज सर्वाइव कर पाऊंगा? सर्वाइव करने के साथ साथ हमें एंडर ड्रैगन और वीदर दोनों को बीट करना है, तो क्या मैं ऐसा कर पाऊंगा? जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, और जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफट से सब्सक्राइब कर देना। तो अब स्टार्ट करते हैं। तो डे वन को स्पॉन हुआ मैं इस छोटे से ब्लॉक पे, एक ब्लॉक पे स्पॉन हुआ था और देख रहे हो मेरे चारों तरफ यहाँ पे सिर्फ लस के भी दिखाई दे रही थी। और मैं इस वन ब्लॉक पे स्पॉन तो हो गया था, जिससे मुझे ये भी समझ आ गया था कि ये वर्ल्ड अपने लिए कुछ अच्छा साबित नहीं होने वाला, पहले दिन से दिख रहा है वो तो। और इस ब्लॉक से मैं इतना ज़्यादा दूर था कि मैं किसी ब्लॉक से यहाँ से टच भी नहीं कर पा रहा था। सारे ब्लॉक्स मेरी रेंज से काफ़ी ज़्यादा दूर थे, मतलब मैं कोई भी दूसरा ब्लॉक्स कलेक्ट करके यहाँ से निकल नहीं सकता था। पहले दिन ही ट्रैप हो गया। और यहाँ पे थोड़ी बहुत ग्लोबेरीज वगैरह भी थी, मैंने उनको कलेक्ट करने की कोशिश की पर वो तो नरक में जाके गिर गई, हाँ वही वॉइड में। और यहाँ से निकलने का मेरे पास सिर्फ एक ही रास्ता था, वो था ये पानी। अगर मैंने सही से जंप करके पानी में पहुंच गया तो मैं यहाँ से निकल सकता हूँ, लेकिन अगर थोड़ी सी भी गड़बड़ हुई सीधा नरक में जाके गिरूंगा और अपनी वीडियो स्टार्ट होने से पहले ही खत्म हो जाएगी। तो संभल के जाना पड़ेगा। और देखा तुम्हारे भाई ने कर दिखाया है भाई, जो कोई भी कर सकता है। और पानी की हेल्प से मैं यहाँ पे ऊपर तो आ चुका था, लेकिन अभी भी यहाँ से निकलना बाकी था क्योंकि अभी मैं काफी ज्यादा नीचे था। और ऊपर जाने के लिए मुझे जमा करनी पड़ेंगी डर्ट ब्लॉक, क्योंकि स्टोन तो हम जमा कर नहीं सकते हैं। तो उसके बाद मैंने यहाँ से थोड़े बहुत डर्ट ब्लॉक जमा किए और सीधा बाहर निकल आया। और फाइनली अब जाके थोड़ा अच्छा लग रहा है भाई, वरना वो केव के बीच में वहीं मर जाता भी मैं, बच गया। बेशक अपनी शुरुआत उतनी अच्छी हुई नहीं है इस Floating World में, लेकिन ये अच्छी बात है कि आसपास ही मुझे सारी बायोम दिख रही थी, जितनी भी बायोम होती हैं सारी तो नहीं दिख रही थी, पर ऑलमोस्ट मुझे यहाँ पे काफी सारी बायोम दिख रही थी। जैसे यहाँ पे डार्क ओक वाली बायोम भी थी, जंगल वाली बायोम भी थी, यहाँ पर प्लेन वाली बायोम भी, डेजर्ट वाली बायोम, मतलब ऑलमोस्ट जो मेन मेन बायोम होती है वो सारी बायोम यहाँ पे आसपास ही थी। तो रिसोर्सेज जमा करने में ज्यादा परेशानी तो होगी नहीं। तो फटाफट से टूल्स बना लेते हैं अपने। तो यहाँ पे मेरे पास स्टोन के टूल्स तो आ ही चुके थे और यहाँ पर एक छोटी सी केव भी थी जहाँ पर मुझे कोल तो दिख रहा था, जहाँ पर मुझे जलते हुए भाई साहब मिले तो उनको मैंने पहले निपटा दिया। और ये भाई साहब भी झांक रहे हैं तो इनको भी निपटाना पड़ेगा, ऐसा मैं सोच रहा था, पर पता नहीं क्यों उसने अपने भाई को बुला लिया, तो भागना पड़ा मुझे वहाँ से। और पता नहीं क्यों इन दोनों भाइयों में थोड़ा सा झगड़ा हो रहा था, एक भाई ने दूसरे भाई को मार दिया और दूसरे वाले को मैंने मार दिया, हिसाब बराबर कर दिया मैंने। लेकिन अपनी भी हालत कुछ ज्यादा अच्छी नहीं रही, देख रहे हो दिल पे मारा तीर, ऐसी लगता है मुझे भी जब तुम सब्सक्राइब नहीं करते।
ये कोई तरीका है भीख मांगने का?
और इतनी ज़्यादा मार पिटाई करने के बाद मुझे काफ़ी ज़्यादा भूख लग रही थी और आसपास मुझे यहाँ पर एक भी जानवर नहीं दिख रहा था, पता नहीं कौन से कोने में जाके छुप गए सारे। और खाना तो मुझे चाहिए था, तो मैंने सोचा क्यों ना जब तक एनिमल नहीं मिल रहे तो क्या हो गया, न्यूटन बाबा तो है ही। हाँ वही एप्पल जमा कर लेते हैं, अब इसी से काम चलाना पड़ेगा। और पेट पूजा करके मैं दोबारा से उस केव में थोड़ा बहुत आयरन माइन करने गया, जहाँ पर मुझे कोल भाई साहब दिखाई तो दिए, मैंने उसे चुराया भी पर हाथ में नहीं आ पाए। तो कोल भाई साहब तो अपने नसीब में हुए नहीं, लेकिन मुझे यहाँ पर कुछ चमकता चमकता खाना दिखाई दे रहा था, तो जमा भी कर लेते हैं फटाफट। तो उसके बाद मैंने फटाफट से फर्नेस बना के अपना खाना भी पका लिया। और जब तक हमारा खाना बन के रेडी होता उससे पहली रात हो गई। तो उसके बाद मैं बेड बना के सीधा सोने चला गया। सुबह चलेंगे आयरन माइन करने, किसी दिन इनको भी माइन कर दूंगा। देख रहे हो कैसे मेरे सामने गायब हो रहे हैं, और हल्की सी गलती हुई सीधा नरक में जाके गिरूंगा मैं। और इस वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम यही है कि इसमें केव भी कोई गहरी नहीं है, मतलब सिर्फ चार पांच ब्लॉक की तुम्हें यहाँ पे केव मिलेंगी, क्योंकि ज़्यादा नीचे जाएंगे तो सीधा नरक ही आ जाएगा। तो संभल के ऊपर ऊपर माइन करना पड़ेगा। मुझे तो लग रहा है मैं नीचे गिर के नहीं इनसे मर के मर जाऊंगा। पर और बगल में मुझे यहाँ पे थोड़ा बहुत कोल भी मिला था, तो मैंने यहाँ से थोड़ा बहुत कोल भी माइन कर लिया। अरे नहीं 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 भाई नहीं, ये तो भाई मार के मानेंगे, मुझे कहीं और जाना पड़ेगा भाई। यहाँ पे केव भी तो नहीं है यार, सबसे बड़ी यही प्रॉब्लम है यहाँ पे। और काफी देर भटकने के बाद फाइनली मुझे यहाँ पर एक और केव दिखाई दी, जहाँ से मैंने थोड़ा बहुत कोल चुराया। और बगल में मुझे यहाँ पे थोड़ा बहुत आयरन भी मिल गया था, तो मैंने यहाँ से आयरन भी जमा कर लिया। और एक टाइम के लिए लगता है कि ये भी डायमंड है, पर अभी लैपिस ही है तो इसे भी जमा कर लेते हैं। और देख रहे हो अभी मैं सिर्फ केव में आया ही था, केव ही खत्म होगी। अगर मैं फ्लो फ्लो में बह जाता ना तो सीधा नीचे जाता, बच गया अभी मैं। और उसके बाद मैंने यहाँ से काफी सारा आयरन माइन किया। और यहाँ पर मेरे पास काफ़ी सारा आयरन तो आ चुका था, जिससे मैंने अपने लिए आयरन के कुछ टूल्स और अपने लिए आयरन का आर्मर बनाया और अपने आप को फुल्ली आयरन में कवर तो नहीं कर पाया, पर पैंट रह गई यार, बिना पैंट के घूमना पड़ेगा यार अब। और उसके बाद मैं खाने की तलाश में इस डार्क ओक वाली बायोम में सीधा आगे बढ़ गया, पर ये वाली बायोम तो शुरू होते ही खत्म हो गई। सामने मुझे डेजर्ट वाली बायोम मिल गई, बायोम के साथ साथ नीचे माइनशाफ्ट भी मिल गई, पर हवा में तैरती हुई माइनशाफ्ट तो मैंने पहली बार देखी है, तुमने भी देखी है तो कमेंट में बताओ। और बगल में मुझे यहाँ पर एक केव भी मिली थी, तो मैंने सोचा क्यों ना थोड़ा बहुत आयरन माइन कर लेते हैं, पर पता चला कि यहाँ पर एक स्पॉनर है, तो भागना ज़्यादा जरूरी है। और थोड़ा सा ध्यान से देखने के बाद पता चला कि अब तो थोड़ा बहुत रिस्क लेना ही पड़ेगा।
तड़प ही ऐसी है ना।
और यहाँ पे सीरियसली इतने सारे ज़ॉम्बीज, इतने सारे क्रीपर और इतने सारे स्केलेटन स्पॉन हो रहे थे, मुझे यही नहीं पता चल रहा था ये जो स्पॉनर है वो किस चीज का है। देख रहे हो मेरी पूरी बैंड बजा रखी है इन्होंने। यहाँ पर मैं ऑलमोस्ट भाई स्केलेटन से घिर चुका था, यहाँ पर मैं लग रहा था कि अपना गेम खत्म है भाई, नहीं बच पाऊंगा मैं। पर जैसे तैसे मैं भागने में यहाँ से कामयाब भी रहा, पर जैसे तैसे मैं यहाँ पर तो बच गया था। और आगे बढ़ते बढ़ते मैं भी ऐसी जगह पे पहुंचा कि गिरूंगा तो सीधा मरूंगा ही, पर ज़ॉम्बी भाई साहब फिर आगे तो मुझे जैसे तैसे मैंने इसको भी निपटा दिया। डर तो लग रहा भाई इस वर्ल्ड में, नीचे वाला ब्लॉक तोड़ूंगा सीधा नीचे आके गिरूंगा और खत्म, टाटा बाय बाय।
और इतनी ज़्यादा फाइट करने के बाद भी अभी तक मैं स्पॉनर को तोड़ तो पाया नहीं था, तो मैंने सोचा क्यों ना ऊपर से जाता हूँ, ऊपर से शायद मैं स्पॉनर को तोड़ पाऊँ तो मेरे लिए एडवांटेज रहेगा। पर आज अपने हाथ थोड़े छोटे पड़ गए, तो मैंने सोचा क्यों ना नीचे कूद जाते हैं, जो होगा देखी जाएगी, इसको सीधा तोड़ देते हैं। और यहाँ पे मैं सीरियसली ये बात मुझे बिल्कुल नहीं पता था कि क्रीपर के फटने के बाद भी स्पॉनर टूट जाता है। ये तो जब टूटा तब पता चली कि ऐसा भी होता है। और काफी ज्यादा फाइट करने के बाद फाइनली मैंने यहाँ के सारे मॉब्स को तो मार दिया था और इस वाले चेस्ट से मुझे मिला यहाँ पर इंचेंटेड गोल्डन एप्पल। अब इतनी ज्यादा मार पिटाई की है, उसका फल तो मिलना ही था यार। और बाकी मुझे ज्यादा कुछ खास सामान तो मिला नहीं, बस एक गोल्डन एप्पल और थोड़ा बहुत कूड़ा कबाड़ा मिला था। पर जैसा भी अच्छा है तो मैंने सारा अपनी जेब में भर लिया। और अब नहीं लड़ना इनको, सीधा निकल लो भाई, मैं नहीं लड़ रहा भाई, इतना लड़ लिया हूँ मैं इनसे अभी तक, मैं टोटल नहीं मारता हूँ मैं इतने ज़ॉम्बीज को जितना अभी मारे मैंने। और उसके बाद मैं डेजर्ट वाली बायोम की तरफ सीधा आगे बढ़ गया और ये वाली बायोम भी शुरू होते ही खत्म होगी। पता नहीं इस वाली वर्ल्ड में सारी बायोम छोटी है कि मेरे नसीब ही खराब है। खैर आगे थोड़ा बहुत खाना दिख रहा है तो पहले खाना जमा कर लेते हैं। और अब अपने पास खाने का साल भर का स्टॉक तो आ गया था, लेकिन अभी भी एक चीज की कमी थी, वो थी हमारी पैंट। वाटर बकेट भी बनानी है यार, उसके लिए हमें काफी सारा आयरन भी चाहिए, फिर से आना पड़ेगा यार माइनिंग के लिए। पर जब ओपन में दिख जाए तो खुलेआम चोरी करने में क्यों शर्माना।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
और अभी बस मैं खुलेआम चोरियां कर ही रहा था कि मुझे यहाँ पर एक और स्पॉनर दिख गया और पता नहीं क्यों इतने क्रीपर मेरे पास ही आके फटते हैं। थैंक यू शील्ड, बचा लिया इस बार भी तूने। और हमेशा की तरह मुझे इस बार भी पता नहीं लग पाया कि ये किस चीज़ का स्पॉनर था, मैंने पहले ही तोड़ दिया। और चेस्ट में तो मुझे ज़्यादा कुछ खास सामान तो मिला नहीं। और मुझे ये बात बताओ भाई, इस वर्ल्ड में क्रीपर्स ने क्या कुछ ठेका ले रखा है क्या भाई? एक नहीं आएगा कभी भी, तीन तीन के साथ आ रहा है, देख रहे हैं, अपने दो भाई बंधु भी ले रखे हैं बगल में। तो जब तक अपना आयरन स्मेल्ट हो रहा है, तुम्हें तो पता ही है हम खाली बिल्कुल नहीं बैठते, थोड़ा सा भोजन और जमा कर लेते हैं। और उसके बाद मैंने अपने लिए एक पैंट और एक वाटर बकेट और एक शील्ड भी बना ली। पिछली बारी तो क्रीपर्स ने फट फट के फोड़ दिया, वाट लगा दी बेचारी शील्ड की। वाटर बकेट तो बना ली, अब पानी कहाँ से मिलेगा, क्योंकि इस वर्ल्ड में ना ही कोई नदी है और ना ही कोई ओशियन है। पर ये देख रहे हो, पानी मिला तो सही है, लेकिन कोई जानवर उसमें रह रहा है और उसके भाई बंधु तो यार उसको छोड़ के जा चुके हैं। तो छोड़ो यार, उसको पानी ले लेते हैं, क्या फर्क पड़ेगा यार। हाँ अब सही है ना, अब तीनों सेम दिख रहे हैं अब। और यहाँ पे बस मैं उछलते कूदते हुए सीधा आगे बढ़ ही रहा था कि मुझे नीचे एक माइन शाफ्ट भी दिख गई। तो मैंने सोचा क्यों ना नीचे जाके लूट ही लेते हैं, क्या पता कुछ तगड़ा सा सामान ही मिल जाए, डायमंड वगैरह मिल जाए तो मजा ही आ जाएगा। पर ये देख के लग नहीं रहा कि मुझे नीचे जाना चाहिए। और यहाँ पर लिटरली मैं भाई मरते मरते बचा हूँ, जैसे तैसे मैंने यहाँ पे पानी तो लगा दिया था। अगर मैं यहाँ पे पानी नहीं लगाता तो भाई अपना डी एंड तो पक्का ही था। फाइनली मैं यहाँ से बाहर आ गया, अब नहीं जाऊंगा भाई माइन शाफ्ट में दोबारा। देख लिया भाई, नीचे तो पूरे दरिंदों की बारात आ रखी है। और काफी देर भटकने के बाद मैं यहाँ पर एक आइस स्पाइक्स वाली बायोम में पहुंचा। पर इस वर्ल्ड में आइस स्पाइक्स थोड़ी छोटी रह गई हैं, थोड़ी नहीं काफी ज्यादा छोटे रह गए हैं। और बगल में मुझे यहाँ पर एक रुइंड पोर्टल भी मिला, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी हालत में था, मतलब इसको मैं कंप्लीट करके नेदर में तो जा सकता हूँ इजीली, पर चेस्ट में ऑब्सीडियन तो ये कभी देंगे ही नहीं, हमेशा कूड़ा भर के रखते हैं। और गाइज ये मेरा Instagram है जहाँ पर मैं फेस रिवील ऑलरेडी कर चुका हूँ, और अब चेहरा देखने जा ही रहे हो तो फॉलो भी कर लेना।
ओके।
चेस्ट में बेशक कूड़ा हो, लेकिन ये दो गोल्डन ब्लॉक्स कोई नहीं छोड़ता, तो मैं भी क्यों छोड़ दूं। देखो गाइज मैं तुम्हें एक चीज बताता हूँ, ये मैंने लगभग कम से कम चार या पांच बार मैंने ट्राई किया है। जैसे भी ये वाले जो ब्लॉक है ना, ये डिस्को वाले, जब भी मैं ऐसे ऊपर से नीचे आता हूँ ना, मुझे हमेशा क्रीपर मिलता है। पता नहीं इसमें ये क्रीपर का घर है क्या है भाई, मुझे हर बार मिला है, यहाँ भी मिला है एक दो बार, मतलब पहले भी मिला है, आधी बार तो मैं क्लिप कर देता हूँ, लेकिन बहुत बार मिला है मेरे को ये। पता नहीं ऐसा सही में होता है कि ये बस ऐसे ही हो रहा है मेरे साथ ही, पता नहीं ऐसा क्या है। तुम्हें पता हो तो कुछ कमेंट में जरूर बताना एक बार। और थोड़ा सा आगे चलने के बाद ही मुझे यहाँ पर एक विलेज दिखाई दिया, लेकिन विलेज में जाने से पहले मुझे यहाँ पर एक व्हाइट फॉक्स मिली, और ये सीरियसली मेरे को पहली बार मिली है व्हाइट फॉक्स। हमेशा वही पीली ब्राउन कलर की जो होती है ना नॉर्मली वाली, वही मिलती है भाई। मैंने सीरियसली पहली बार देखी Minecraft में व्हाइट फॉक्स। और उसके बाद मुझे यहाँ पर एक अनपढ़ वाले फार्मर अंकल मिले, और मैं इनको अनपढ़ क्यों बोल रहा हूँ वो तो तुम फार्म का डिजाइन देख के समझ में आ ही रहा होगा तुम्हें, ये कैसा फार्म है यार। उसके बाद मैंने इस विलेज को लूटा, जहाँ से मुझे थोड़े बहुत एमरल्ड्स और वही कूड़ा कबाड़ा, थोड़े बहुत ब्रेड, आलू आलू ये सभी चीज मिले। और गोलम भैया आज मस्त वाले मूड में, देख रहे हो कैसे ठुमके मार मार के नाच रहे थे। उसके बाद मैंने यहाँ से काफी सारी लकड़ियां जमा की, क्योंकि अब मेरा टारगेट था कि मैं फ्लेचर अंकल से वही अपना काम करेंगे, थोड़े से उनसे बो और एरोज खरीदेंगे। तो उसके बाद मैंने यहाँ से थोड़ी बहुत फ्लिंट जमा करके एक फ्लेचिंग टेबल बनाई। तो उसके बाद मैंने फ्लेचर अंकल से काफी सारी स्टिक्स बेच के ढेर सारे एमरल्ड्स जमा किए और एक लेक्टन बना के एक विलेजर को फंसा भी लिया, उसको लाइब्रेरियन बना दिया। पढ़ ले यार थोड़ी बहुत तू भी। मेंडिंग की बुक पढ़ाएगा हमें, है? नहीं पढ़नी, मुझे चाहिए पावर की बुक, बस पावर की बुक पढ़ा मैं, मतलब पावर की बुक दे दे यार। तो फाइनली हमारे लाइब्रेरी अंकल ने हमें पावर थ्री की बुक तो दी, लेकिन ये कुछ ज्यादा ही महंगी दे रहे थे। थर्टी फाइव एमरल्ड्स की मुझे यहाँ पर एक पावर थ्री की बुक मिल रही थी और मुझे चाहिए थी दो, ताकि मैं उसे पावर फोर बना पाऊँ। तो यानी कि मुझे चाहिए टोटल सेवेंटी एमरल्ड्स, काफी सारे चाहिए यार। तो फिर से लग जाते हैं मजदूरी पे। और यहाँ पर मैंने इतनी मजदूरी करी, इतनी मजदूरी करी कि हमारे फ्लेचर अंकल भी थोड़े हमसे इम्प्रेस हो गए। हाँ वही अपग्रेड हो गए। तो उसके बाद मैंने अपने फ्लेचर अंकल से एक बुक खरीद ली जिसपे पंच वन लगी हुई थी और पावर फोर तो मैं खुद ही लगा लूंगा।
A few moments later.
तो उसके बाद मैंने अपने लाइब्रेरी अंकल से दो पावर थ्री की बुक खरीदी, पर लगाने के लिए अभी अपने पास एनविल नहीं है तो थोड़े बहुत एरोस खरीद लेते हैं। और उसके लिए मुझे बनाना था दूसरा फ्लेचर, क्योंकि पुराना वाला तो हमें एरोस दे ही नहीं रहा है। तो उसके बाद मैंने नए वाले फ्लेचर अंकल से थोड़े बहुत एरोस खरीदे और थोड़ा सा फ्री का आयरन जमा किया। और अभी बस मैं आयरन जमा करने के लिए इस केव में आया ही था कि आयरन के बदले हमें यहाँ पर डायमंड मिल गए, वो भी पूरे के पूरे तीन डायमंड मिले मुझे यहाँ से। नहीं तीन नहीं, सिर्फ दो ही मिले, नहीं चार मिले।
अरे कहना क्या चाहते हो?
और उसके बाद मैंने अपने एनविल के लिए यहाँ से ढेर सारा आयरन माइन किया।
एक डायमंड और मिल गया। और उसके बाद मैंने फटाफट से एनविल बना के अपनी दोनों बुक को कंबाइन करके अपनी बो पे पावर फोर की इंचेंटमेंट लगा ली। और माइनिंग से मुझे यहाँ पर पूरे पांच डायमंड मिले थे, जिससे मैंने अपने लिए एक डायमंड की पिकैक्स और एक डायमंड की स्वॉर्ड बना ली। और गोल्डन बूट्स बना के मैं सीधा निकल गया लावा पूल की खोज में, क्योंकि अब बारी थी नेदर में जाने की। और जहाँ तक मैंने सुना है कि इस वर्ल्ड में लावा पूल बहुत ही ज्यादा मुश्किल से मिलेगा और लग भी रहा है। और अभी बस मैं लावा पूल ढूंढते ढूंढते थक ही गया था कि मुझे याद आया कि मुझे एक रुइंड पोर्टल बहुत पहले ही मिला था और छोटा मोटा लावा तो हमें हर जगह मिल ही जाता है। तो मैंने सोचा क्यों ना इसी को मैं कंप्लीट कर देता हूँ। एक आध लावा मैं वहां से ले आऊंगा। जैसे कि मैंने एक बाल्टी लावा यहाँ से उठाया और अपने पोर्टल को एक्टिवेट करना चालू किया, मतलब बनाना चालू किया, पर लावा पूल तो बगल में ही था। क्या किस्मत है, देख रहे हो, इतनी केव में ढूंढ लिया तब ये लावा पूल नहीं मिला, अब मिला। और, और उसके बाद मैं पोर्टल को एक्टिवेट करके सीधा निकल गया नेदर के लिए। और इस बार तो किस्मत अपनी कुछ ज्यादा चमक गई।
हाँ मिरेकल।
बगल में मुझे यहाँ पर नेदर फोर्ट्रेस तो मिल चुकी थी, तो फटाफट से चलते हैं ब्लेज रॉड लेके आते हैं। और उसके बाद मैं सीधा निकल गया ब्लेज रॉड जमा करने के लिए, जहाँ पर मुझे थोड़ा सा आगे चलने के बाद ही ब्लेज स्पॉनर तो मिल चुका था। तो अब फटाफट से ब्लेज रॉड भी जमा कर लेते हैं। और पता नहीं ऐसा मैंने क्यों किया, बस अब रेलगाड़ी की तरह भागना पड़ेगा। और थोड़ा सा आगे चलने के बाद मुझे यहाँ पर एक बेशन दिखाई दिया और डैमेज लेने वाली एमएलजी तो मैं करता रहता हूँ। वाह, डैमेज लेने वाली एमएलजी। चलो अब बेशन मिला है तो इसको भी लूटे लेते हैं, क्या पता थोड़े बहुत एंशिएंट डेब्रिस मिल जाए। लेकिन उससे पहले और इस वाली चेस्ट से मुझे यहाँ पर एक डायमंड की शवल और एक एंशिएंट डेब्रिस मिल चुका था और थोड़ा बहुत गोल्ड और गोल्डन कैरेट्स वही नॉर्मल वाला सामान मिला। और बाकी चेस्टों से भी मुझे यहाँ पर ठीक ठाक सा सामान तो मिल चुका था। और यहाँ से मुझे एक डायमंड की पिकेक्स भी मिली थी जिसमें एफिशिएंसी टू लगी हुई थी। चलो कुछ तो अच्छा मिल ही गया। एक और एंशिएंट डेब्रिस, बढ़िया है चलो। और बगल में मुझे यहाँ पर ब्लू वाली बायोम भी मिल चुकी थी। तो उसके बाद मैंने यहाँ से ढेर सारी एंडरपर्ल जमा की और सीधा अपने घर वापस आ गया। और ये तो सबसे ज्यादा जरूरी काम है। और यहाँ पर मैं सोच रहा था कि क्यों ना एक छोटी सी लाइब्रेरी बना लूँ ताकि मैं अपने आर्मर को और अपने टूल्स को इंचेंटमेंट लगा सकूँ, क्योंकि एंडर ड्रैगन के बाद वीदर को भी तो मारना है और वीदर को विदाउट इंचेंटमेंट मारना, समझ लो वीदर से अपनी छुट्टी कराना है तो इंचेंटमेंट तो लगानी पड़ेगी यार। तो उसके बाद मैंने अपनी गायों के लिए यहाँ पर एक छोटा सा तबेला बनाया और थोड़ी बहुत गायों को पकड़ पकड़ के उनकी तबेले में ले आया। और इंचेंटमेंट तो मैं ये आयरन के गंदे से आर्मर पे तो बिल्कुल नहीं लगाने वाला, मैं लगाऊंगा डायमंड के आर्मर पे। उसके लिए चाहिए थे मुझे ढेर सारे डायमंड। तो उसके बाद मैं सीधा निकल गया डायमंड माइनिंग के लिए, पर रास्ते में मुझे यहाँ पर एक और ज़ॉम्बी स्पॉनर मिला जिसमें से मुझे वही कूड़ा कबाड़ा मिला और कुछ नहीं मिला। तो फिर से लग जाते हैं मजदूरी पे। और उसके बाद मैंने घर आके अपने लिए डायमंड का आर्मर बनाया और अपने आप को फुल्ली डायमंड में कवर कर लिया। बस इस पे अब इंचेंटमेंट और लगा लूं, उसके बाद तो अपना डायमंड का आर्मर एकदम चमक उठेगा। और उसके बाद मैंने यहाँ पर इंचेंटिंग टेबल बनाई और ढेर सारा लेदर जमा किया।
और ढेर सारी बुक सेल्फ बना के अपनी लाइब्रेरी को कंप्लीट भी कर दिया। तो अब बारी थी अपने आर्मर पर इंचेंटमेंट लगाने की, और देख रहे हो प्रोटेक्शन 4 मिली है, लेकिन फ्री फंड वाली इंचेंटमेंट नहीं मिली यार, बस जो दिख रही थी वही मिली बस। चेस्ट प्लेट पे प्रोटेक्शन 4 तो आ गई, और बाकी आर्मर पे भी इंचेंटमेंट लगाने के लिए मुझे चाहिए था ढेर सारा एक्सपी। तो उसके बाद मैंने सोचा क्यों ना अपने लिए एक एक्सपी फार्म बना लिया जाए, तो फिर से लग जाते हैं मजदूरी पे। और फाइनली काफ़ी ज़्यादा मजदूरी करने के बाद हमारा एक्सपी फार्म तो बन के रेडी हो चुका था। तो अब बारी थी इसका यूज़ करके फटाफट से अपने आर्मर पर इंचेंटमेंट लगा देते हैं।
Miracle, miracle, miracle.
और फाइनली अपना डायमंड का आर्मर एकदम चमकने लगा था। हाँ भाई, सब पे इंचेंटमेंट लगा ली, और इंचेंटमेंट लगाना आज मेरे लिए काफी ज्यादा मस्त साबित हुआ। काफी बढ़िया बढ़िया इंचेंटमेंट मिल गई, वो भी सभी में। और विदर को मारने से पहले हमारा एक ही काम है, एंडर ड्रैगन को मारना। तो उसके बाद मैं काफी सारी आई ऑफ एंडर बना के सीधा निकल गया स्ट्रॉन्ग होल्ड के लिए। पहले तो मैं सोच रहा था कि कहीं ऐसा तो नहीं है इस वर्ल्ड में स्ट्रॉन्ग होल्ड ही नहीं है, पर है भाई है। तो चलते हैं फिर एंडर ड्रैगन की वाट लगा के आते हैं फटाफट से। हम्म, स्ट्रॉन्ग होल्ड है तो आसपास ही, पर आ, रुक जा भाई, सबसे पहले तेरी कमी, रुक एकदम माथे पे खाइयो एकदम, बस। आ, एक में नहीं मरा, एक और खाएगा तो रुक जा, पासा पासा थोड़ा सा एकदम एंड पे मारेंगे एकदम जल जल जल, और बस खत्म, टाटा बाय बाय। और कहाँ पे है भाई स्ट्रॉन्ग? अरे यार तुम्हारे दो दोस्त पीछे लेके घूमते हैं ये क्रीपर भाई, अकेले कभी चलता ही नहीं। और मैं नीचे, हाँ बच गया भाई, <laughs> नीचे जा रहा था, लग रहा था ऊपर जा रहा हूँ, पर मतलब बच गया मैं। स्ट्रॉन्ग होल्ड, ओ ये रहा ना स्ट्रॉन्ग होल्ड, लेकिन स्ट्रॉन्ग होल्ड से पहले मुझे कुछ और दिखा था, तो पहले उसे जमा करते हैं यार। डायमंड भाई सबको मना कैसे कर सकते हैं यार, आ जाओ डायमंड भाई सब जिम में। और देख रहे हो इनविजिबल स्पाइडर हमसे पंगे लेने आ रही है। और फाइनली मुझे यहाँ पर स्ट्रॉन्ग होल्ड मिल चुका था। तो उसके बाद मैंने सोचा क्यों ना लाइब्रेरी से थोड़ी बहुत बुक मिल जाए तो मजा ही आ जाएगा, क्योंकि एनविल तो मैं अपनी जेब में भर के लाया था, पर लाइब्रेरी नहीं मिलती तभी अच्छा रहता। एक भी ढंग की बुक नहीं मिली, सारी की सारी घटिया बुक। पर चलो जो मिला है उसे ही लगा लेते हैं। और पता नहीं मैंने ये क्यों किया, मुझे भी नहीं पता बस। और फाइनली मुझे यहाँ पर एंड पोर्टल मिल चुका था, तो उसके बाद मैं पोर्टल को एक्टिवेट करके सीधा निकल गया एंडर ड्रैगन को धोने के लिए। तुम दो मिनट रुको, मैं थोड़ा काम करके आया पहले। अरे मतलब एंडर ड्रैगन को लपेट के आया, अभी आया बस।
और फाइनली हमेशा की तरह इस बार भी मैंने एंडर ड्रैगन को बहुत ही ज़्यादा इजीली मार दिया। तो उसके बाद मैंने इसकी एक्सपी और इसका अंडा दोनों को चुरा लिया। और एंडर ड्रैगन को मारने के बाद अब अपना टारगेट था इसके पंख चुराने की, हाँ मतलब इलाइट्रा लेके आनी है अब। तो उसके बाद मैं थोड़े बहुत ब्लॉक्स जमा करके सीधा निकल गया एंड वर्ल्ड के लिए, मतलब एंड सिटी की तरफ। और अब बारी थी एक एंड सिटी ढूंढने की, लेकिन किस्मत आज इतनी अच्छी है नहीं। देख रहे हो कौन से आइलैंड पे स्पॉन करा दिया। और उसके बाद मैं काफी सारे ब्लॉक्स जमा करके ब्रिज बनाते हुए सीधा निकल गया एंड सिटी की तरफ। और फाइनली मुझे यहाँ पर एंड सिटी तो मिल चुकी थी और बाकी लूट से मुझे कोई मतलब नहीं है, मुझे तो सिर्फ एंडर ड्रैगन के पंख चाहिए, मतलब इलाइट्रा चाहिए यार बस। उसके बाद मैंने यहाँ से इलाइट्रा को भी कलेक्ट कर लिया और चेस्ट से मुझे यहाँ पर ठीक ठाक से सामान मिल गया था तो मैंने वहाँ से भी उठा लिया। और इलाइट्रा के मजे लेते हुए मैं सीधा निकल गया अपने घर की तरफ। और यहाँ पर मेरे साथ जो हुआ है वो जरूर देखना। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर अपनी पहली एंडर पर्ल थ्रो की जो कि आर पार होगी। ये मैंने Minecraft में लिटरली पहली बार देखा है कि इससे आर पार हो जाती है एंडर पर्ल। पता नहीं क्या हुआ, मेरे समझ में कुछ नहीं आया। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर दूसरी एंडर पर्ल थ्रो की और उससे मैं घर तो आया लेकिन बच नहीं पाया। यहाँ पर लिटरली मेरे कुछ समझ में नहीं आया भाई क्या हुआ। जैसे मैंने एंडर पर्ल थ्रो की मैं वर्ल्ड में गिर गया और लास्ट में मैंने यहाँ पे पानी भी लगा दिया था कि पानी की हेल्प से क्या पता मैं ऊपर आ जाऊं, पर अपनी स्पीड कुछ ज्यादा तेज थी तो सीधा मैं वर्ल्ड में गिर गया। और एंडर पर्ल तो मेरे पास थी नहीं ताकि मैं क्लच करके भी बाहर आ पाऊं। पता नहीं यार ऐसे तरह की चीजें मेरे साथ ही क्यों होती हैं। फिर से 100 डेज सर्वाइव नहीं कर पाया। खैर छोड़ो, किसी और दिन ट्राई करेंगे अब 100 डेज। लगातार दो 100 डेज की वीडियोस में फेल हुआ हूँ मैं, मेरे से बड़ा नूब कोई नहीं होगा फिर तो।